तो आज हम बना रहे हैं व्रत के लिए फलहार, जिसमें कि हम आधा चम्मच करीब घी डाल दिए हैं कढ़ाई में। कढ़ाई में घी डाल दिए, घी गर्म हो जा रहा है। तो हम एक कटोरी लिए हैं मूंगफली। मूंगफली को हम डाल दे रहे हैं इसमें। इसको अच्छे से ऐसे भून लेते हैं। बहुत अच्छा ये लगता है मूंगफली, सेहत के लिए भी सही होता है मूंगफली, इसको कहने के लिए कहा जाता है। तो मीडियम आँच पे ऐसे ही हम भून ले रहे हैं। ये मूंगफली जब चटक जाएगा तो ये भुना जाएगा, फिर हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। भुना गया है ये अब मेरा मूंगफली, तो हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। मूंगफली हम निकाल लिए हैं। अब हम इसमें दो आलू काट करके छील करके रखे थे, तो इसको भी हम इसी में ऐसे ही इसको फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा घी नहीं डालें, बस जो बचा था मूंगफली भूनने से उसी में हम डाल करके इसको भून लेंगे। ब्राउन कर रहे हैं और ये भुना चुका है। अब हम एक मिनट और इसको चला करके थोड़ा और ब्राउन कलर कर देते हैं, निकाल देते हैं फिर इसको। अब हम इसको प्लेट में निकाल ले रहे हैं। निकाल करके कटोरा मखाना है उसको भून लेते हैं। उसको भी भून करके हम निकाल लेते हैं। इसको भी ऐसे मीडियम आंच पे चला करके भून ले रहे हैं। हल्का सा इसमें आधा चम्मच करीब घी डाले हैं। मखाना भी बहुत अच्छा होता है, सेहत के लिए भी सही होता है। मखाना तो अब खाना चाहिए नमकीन के रूप में, भून करके रख लीजिए, सूखा रहे और उसमें चाट मसाला डाल के खाते रहिए। जैसे चाय लिए बीच बीच में अपना कभी कभी दिन में दो बार जरूर ले लें मखाना। तो ऐसे हम मखाना भी भून लिए हैं, ये भी भुना गया है, इसको भी हम निकाल लेते हैं। इसमें हम एक चम्मच घी और डाल दिए हैं। इसमें हम डाल रहे हैं हरी मिर्च और इसमें हम अदरक है, एक इंच करीब अदरक डाल रहे हैं। इसको भी हम बारीक बारीक काट लिए हैं। इसमें कि इसमें अदरक डाल देते हैं, जैसे लहसुन पड़ेगा नहीं, प्याज पड़ेगा नहीं, व्रत का खाना है तो थोड़े इससे फ्लेवर अच्छा आता है, टेस्ट अच्छा आता है, तो अदरक डाल दिए हैं इसमें हम।
एक टमाटर है, बारीक काट के रखे हैं, हम इसको भी डाल दे रहे हैं। और इसको हम अच्छे से इसको भून लेंगे, टमाटर गल जाएगा थोड़ा सा। इसी में हम नमक डाल देंगे, सेंधा नमक डालेंगे, व्रत वाला नमक। आप व्रत नहीं है तो ऐसे नॉर्मल नमक भी डाल के आप बना सकते हैं। ऐसे भी इसको खाने में सही रहता है, सेहत के लिए सही रहता है। तो हम अभी व्रत के लिए बना रहे हैं तो हम व्रत का नमक डाल रहे हैं फ़िलहाल इसमें। और हम इसमें थोड़ी सी डाल देंगे जीरा पाउडर। हम जीरा पाउडर पहले से पीस के रखे हुए हैं। एक चम्मच हम जीरा पाउडर डाल दे रहे हैं। और धनिया भी फुलहार है तो धनिया का हम पाउडर भी इसमें एक चम्मच डाल दे रहे हैं। और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो टमाटर गल चुका है। अब हम इसमें जो मखाना और आलू रखे थे भून करके, इसको भी हम ऐसे डाल दे रहे हैं। और इसी में हम डाल देंगे जो मूंगफली भून के रखे हैं, ये भी। और थोड़ी सी हम डाल देंगे इसमें काजू। इसको अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। अब इसका खास ये है, जो बना रहे हैं फलहार, इसमें हम साबुनदाना है, इसको भिगो करके पहले ही रख दिए थे, करीब आधा घंटा पहले, और इसको हम पानी में से छान लिए हैं। फिर हम इसको भी इसी में डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको चला देती हूँ पहले। मैं इसमें पानी डाल दे रही हूँ, थोड़ा और पानी डालेंगे। तो अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। थोड़ी सी पानी का कमी और है, थोड़ा इसके ऊपर होना चाहिए पानी, तो थोड़ा और हम डाल रहे हैं पानी। इसे हम डाल देते हैं इसे पानी और फिर इसको हम ढक देंगे और इसको मीडियम आंच पे हम पकाएँगे। तो फलाहार बन गया है। अब हम ऊपर से इसमें धनिया की पत्ती डाल दे रहे हैं। इससे टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है। बनाइएगा, आप लोग खाइएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा बना है।